अगलो दोस्तों मैं चंद्रबान चंद्रबलॉक में आपका स्वागत करता हूँ और यह समें में आज हूं चित्रकूटTV कुट। धाम जहां पर कर if पर दा में चित्रकूटध के प्रवेश द्वार से रहा हूं रामघाट से शुरुवात करता हूं यह रामघाट इसका प्रवेश द्वार है तो चलिए चलते हैं मैं आपको लिए चलता हूं रामघाट और देखिए दोस्तों यह मंदाकनी नदी है और मंदाकनी नदी का उद्गम इस्थल भी यहीं चित्रकूट में हैं यहां से 12 किलोमीटर दूरे में आपको वहां पर भी लेके चलूंगा और यह देखिए किस तरह से मंदाकनी नदी में यहां लोग लाग इस्नान कर रहे हैं कि दोस्तों हम रामघाट पर यह इस ब्रिस के ऊपर चल रहे हैं और आपको इस ब्रिस्थे ऊपर से इस मंदाकनी नदी का विहंगम द्रेश्थ दिखलाएंगे शोवे का समय हैं बादल हो रहे हैं दूप बिलकुल भी नहीं निकल लही है कर दोस्तों मैंने आपको मत गजेंडर नाथ सरकार के दर्शन पर आए और आगे चलते हैं देखते हैं कहां जाते हैं यहां साम को आरती होती है मंदाकनी मा की हो सकता है कि हम आपको साम को यहां आरती भी दिखलाएं देखे भाया यह एक खलू बर्मा है इनका ओटो है और इंसे हम चार दाम के लिए इनों ने हमें पुद किया है यह एक सो फीस रुपे पर सावारी के साफ से ले रहे हैं शेयर में तो चलिए चलते हैं चेट्रुप्त शित्रुपूट धाम में जो चार दाम हैं आप खाम से बताइए अनुषिया गुप्त गोदावरी पतक्सिला रामदर्शन जानकी कुन हनुवान धारा इसका करा के रामदना चोड़ा है उसके बाद पैसे आपको हम यहीं लेंगे राम कराने के बाद पैसे यहीं लेंगे हमको यह ओटों वाले जो हैं हनुवान धारा लेके चलत और आ चुके हैं और यहां पर दोनों तरह की सुब्दान है करीभ बतलाती है के रह, यह भूत्य से कितनी हurar निसमने वे नहीं है और यह जाल भी इता है तो आधे तो इसलिए यहां हनुमान धारा पर काफी भीड़ है चारों तरफ देखिए यह कितनी यहां पर हर्याली है मौसम साफ नहीं है इस समय यहां धुंदशाई हुई है इसलिए थोड़ा धुंदला दिखाई दे रहा है और यह सामने आप देख रहे हैं रोपवे यह दोस्तों मौसम यहां पर साफ नहीं है और यहां किस तरह का मौसम है धुंदशाई हुई है और सामने आप देख रहे हैं चित्रकुट सहर देखिए कितना सुन्दर ना जा रहा है इस पहाड़ी का अब जाए अब लोग बैटके प्लाम कीजिए दारी कलेक्शन कीजिए यह धारा है जो देखने आए हैं आप लोग घनमान धारा यह राम जी ने बाण मारा है और यह बाण मार के धारा को निकाला है ना इस धारे का ने कापता है और ना इस दी के धारे का पता है इसी का अना हनमान धारा बोला जाता है ना ये धारा गटेगी, ना ही बर्साथ में ये धारा बलेगी, इसी का अना, हनान धारा काहाँ काम ये त Fasts, मरता गगी, बातर है कार्टन चर्टन लारे लारा बलेगी, वे वे जारा ब Mitch, ब härkhbर चाहिए यह मुख्या अनुमान धारा मंदिर है मगर इसके अंदर वीडियो फोटोग्राफी बर्जित है इसलिए मैंने अंदर का वीडियो नहीं बना रहा हूं आपको यहीं से दिखा रहा हूं कर दोस्तों इस समय हम सीता जी की रसोई आ चुके हैं तो चलिए आपको दर्शन कराते हैं कर दोस्तों मौसम बहुत ही खुसनमा है और हम आपको इस चोटी से दिखाएंगे हम सीता मा की जो रसोई बिल्कुल उपर जाके अनुम अन्दारा से भी ऊपर पर है तो चलिए हम आपको रसोई के अंदर दिखाएंगे दोस्तों यह सामने माता सीता की रसोई है जो आप देख रहे हैं दर्शन करके अनुमान धारा और सीता रसोई से नीचे आ चुके हैं और अब हमको जो आटो वाला है वो लेके जाएगा जानकी कुंद अब हम आपको जानकी कुंद लेके चलते हैं बने रही है मेरे साथ चंद्रा विलोग में अब हम जानकी कुंद आ चुके हैं तो चलिए चलते हैं अब हम इस समय आपको जानकी कुंद के दर्शन कराते हैं जानकी कुंद भी जो है मंदागनी नदी के किनारे ही है और इसी नदी के किनारे वो कुंद जैसा एक कुंद बनता था जहां पर माता सीता इशनान किया करती थी यहां पार जानकी करता है यह सीता मां के पेरों के चर्णों के निशान है और यहीं पर माता सीता इसनाम किया करती थी और यह देखिए जान की कुंड के पास ही मंदाकनी नदी एक जरने के रूप में किस तरह से बह रही है कि दोस्तों इस समय में बिल्कुल जान की कुंड के पास इस ब्रेस पर खड़ा हुआ हूं और यहां से आप खुद देख सकते हैं यह कुंड जहां पर सीता माता इसनाम किया करती थी जानकी कुंड के बाद हम इस समय फटकसिला चलते हैं जहां राम के चर्णों के निशान है तो दोस्तों देखिए समय हम फटक सिला पर आए हुए हैं जहां पर की इंद्र के बेटे जैंत ने यहां सीता जी शिंगार कर रही थी उस वहां पर उनके पेरों में चौच मार करक कोई का रूप में चौच मार करके गए थे तो इसलिए राम जी ने एक तीर छोड़ा और वह तीर उनकी आंख में जाके लगा जिससे कि आज भी कोई को आप आना कहा जाता है कोई को तो चलिए चलते हैं फटिक शिला के पास आपको दर्सन कराते हैं क्या बेटा यह कंदमोल फल जो बगवार राम जी ने साड़े गेरा बार वार तो देखिए यह मैं कंदमोल फल ले रहा हूं और यह इसको रेट कि दस रुपे का रेट है और इसको हम टेस्ट करेंगे पहली बार इसमें कोई भी टेस्ट नहीं है लेकिन दिशी मुनी जंगलों में जो रहते हैं और भगवार राम जो रहे थे इन्होंने इसी फल्व को खा करके अपना समय गुजारा था जो 14 साल के बनवास खाटा था 14 साल में से 11 साल उन्होंने चित्र कूट में बिताए थे फटिक्सिला से दर्सम करके आ रहे हैं और अब हम आपको लेके चलते हैं माता सती अंसुया मंदर तो चलिए बने रही है मेरे साथ चंद्रा ब्लॉग में देखिए दोस्तों इस समय हम माता सती अंसुया के मंदर की तरफ जा रहे हैं ऑटो से उतरने के बाद यहां से कुछ ही पैदल चलेंगे तो माता सती अंसुया का मंदर आ रहे गा और इस मंदर के दौनों तरफ आप रास्ते के दौनों तरफ आप देखिए किस तरह से यहां मार्केट लगा हुआ है और इसके बराबर में मंदाकनी नदी बह रही है जो कि यहां आपको लेटे हुए हनुमान जी के भी दर्शन हो जाएंगे माता सती अंसुया की तरफ मंदर की तरफ जब जाएंगे यह सामने आप देख रहे हैं माता सती अंसुया का मंदर है और मंदर में चलते हैं अगर वीडियोग्राफिय नहीं बनाने देंगे तो तक जब भी दियोदिन आंपा है और सतो लाएंगे माता सती nikola शाय कि एपरोबाद साथे शाधियो यह एवरा वी बनाने दोह खोरी है कर दो कि अच्छे माता सती उन्सुया का मंदिर है और इस थरफ देखिए ये मंदा कि नदी इसका उद्गम इस्थल भी यहीं पर है आगे इसका उद्गम इस्थल है तो दोस्तों यह मैंने आपको माता अंसुया मंदिर का अबलोकन कराया मंदिर दिखाया और दोस्तों अब हम चलते हैं गुप्त गोदावरी के लिए आपको गुप्त गोदावरी लेके चलते हैं जहा पर शेरी राम जीग ने दरवार लगाया था यह माता सती उसया के पास आप यह देखिए छोटा सा मिनी डेम बना हुआ है कि और किस तरह ऐसे यहां पानी का फिलो जा रहा है और देखिए दोस्तों इस समय में भीच नदी में आ गया हूँ जो कि मंदाकनी नदी में डेम बना हुआ है मिनी और यहां कितना उदर गहरा जल है जा रहे हैं दोस्तों इस समय हम गुप्त गोदावरी आ चुके हैं और आटो से उतरने के बाद यह देखिए हम पैदल गुप्त गोदावरी की और जा रहे हैं है ड्रावरी के लिए यहां बीस रुपे पर ग्यक्ति का एक टिकेट लगता है तो पहले हमें यहां से टिकेट लेना पड़ेगा उसके बाद गुप्त गोदावरी के दर्शं करने कि फा में जाना पड़ेगा और यह देखिए किस तरह से लाइन लगी हुई आज काफी भीड है तो यह गुप्त गोदावरी देखिए यहां से किस तरह से वह करके अपने गंतव इस्थान को जा रही है तो चलते हैं हम गुप्त गोदावरी में गुफा में दशन करने के लिए स्क्रशैट से दिखनार से बहुते है तो यह गिर्ट उसा इचार्ट चत्रूशन numerical कि अर भीड देखिता के लिएं的時候 इंवह में पाला है। दोस्तों ये गुप्त गोदावरी वो गुफा है जहां पर सिरी राम जी ने अपना यहां दरवार लगाया था और इसी गुफा में यो रहे थे आप सामने खुद देख रहे हैं दोस्तों दो गुफा हैं गोदावरी एक में दरवार लगाता और एक में गोदावरी नदी बहती है उस नदी बहती हुई में हमें वीडियो नहीं बनाने दिया गया ़ा लोखुथों आज हमारा यहां दूसरा दिन है रामाघाट पर तो देखिए न तुलसी गुफा चलते न हैं और आश सामको हम आपको आरती भी दिखलाएंगे तो आज हमारा दूसरा दिन राम घाट पर रहेगा हम चल रहे हैं है तुल्सिदास की तपोच्तली तुल्सिदास गुफा तो चलिए चलते हैं गुफा में दर्शन करते हैं कि देखियत के तुल्सि गुफा है और तुल्सि गुफा में हम आई हुए हैं और यहां के जो पोजारी जी हैं उनसे कुछ बात करते हैं और जानकारी आसिल करते हैं तो महारा जाड़ाएंगे कुछ यह वह इंदान है कि जिश्थान के नाम से आज sono जब जब लोग चित्रगूट को याद करते हैं तो उनके मन में इवस यही दोहा आता है कि चित्रगूट के घाट पर भी संतन की भीड तुलसिदार चंदन की सेंति लग देत रहे हैं। हनमान जी से उन्होंने कहा मुझे भगवान का दर्सन करना है तो हनमान जी ने कहा कि चित्रगूट जाकर तबस्या करो वहीं आपको राम नाम का जाब करो वहीं आपको भगवान का दर्सन होगा। हजारों संतों की भीड थी उन्हीं संतों की भीड में बालक की रूप में भगवान राम लच्पन आए और बाबा तुलसिदार जी से कहने लगें बाबा ये चंदन हमको भी लगा दो लेकिन तुलसिदार जी पहचान नहीं पाई थी भगवान है। हनुमान जी ने द्रश्च देखकर जो चिंतित हो गए कि लगता है कहीं आज भगवान फिर न चले जाए चंदर लगाते है। तोती की रूप में प्रगट हुए। इसले में कलिउप का जो अवतार है हनुमान जी का वह तोती की रूप में है और आपको इसी जगे उस वतम्ख हनुमान जी का दिप दर्शन होगा पूरे बिस्त में कहीं नहीं है। तुलसिदाजी ने तुरन चड़नों को पकड़ लिया तुलसिदाजी को अपने भगवान दिर पर रूपता दर्शन दिया आसर बात दिया कि तमारा कल्यान तो हो गया लेकर तमारा जो जन्म हुआ वो संसार कल्यान की लिए हुआ है इसी जगे फिर हनुमान जी ने तुलसिदाजी ने यहां से रामचेज मानज जैसे महान गंद की रचना शुरू की जो आज घर-घर मानज की गंगावन घर बह रही है इसको पड़कर भगवान के चरित को लोग जान रहे हैं और चित्रगुड में आके उनके पावन स्थाथ का दर्शन करते हैं यह आप अ च्रламन पामन तुलत स्रीता जी और यह थोता म की अनमान जी जो थोता मणकर दोहा बोरे थे आज आज आट तुटा म की अनमान जी दोस्तों इस समय हम रामधाट चित्रिकूट रामधाट पर हैं और यहां साम का नजारा है और देखिए आरती का समय है अभी आरती होईगी कुछ समय में अभी हम आपको दिखाएंगे आरती अभी हम आरती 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 ह तो नहां जरी थो आग सा मिन डराक जो जो रुम हाग जाल्य मेरे उमारा पता 煌 जाल्य मेरे लुमाररा पता सार्य झπα्रे इसो टे सार्य झपरे इसो टे कि रोग दोस्तों मैं चंद्रमान चंद्रेवलग में आपका स्वागत करता हूं और यह देखिए आज मैंने आपको चित्रकूट पे चित्रकूट के रामघाग पर यह मैं आपको आरती दिखलाई तो दोस्तों यह मेरा विलोग अगर आपको पसंद आए तो लाइक और सेयर सब्सक्राइब करना प्लीज प्लीज धन्यवाद मैं आपके लिए लाता रहूंगा एक से एक और नई से नई वीडियो